अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंजी का बटम बिल्कुल भी दवाना ना भूरे ताकि सबी लेटिस्ट खबरे पहुंच सकें आप पे सबसे पहले सब्सक्राइब आप कबीर साब की बात करते हैं कबीर साब की बातों को जन जन तक पहुंचाते हैं तो मैं चाहूँगा कि हमारे टीवी चैनल के माद्यम से कबीर साब की कुछ ऐसी वाते बताएं जो सारे देश को जानना बहुत जरूरी है कबीर साब ने कहा है जूटे जनी पत्यावहों सुनो संसु जाना तेरे घट में ही ठकपूर है मत खव अपाना जूटे की मंडान है धरती अस्माना दसों दिसावा की फंदे जीव घेर आना योग जप तप सैयम तीरत वरत दाना नौधा वेद किते बे जूटे का बाना का काहु के वचन फुरे काहु करामाती मान बढ़ाई ले राखी हिंदू तुरग जाती बाद ब्योंते अस्मान की मुद्दते नीरानी अरे आकास को ना परे हैं कि मेरा सत लोग इतना उंचा मेरा ब्रहम लोग इतना उंचा मेरा इतना योजन चोड़ा इतना योजन लंबा बात ब्यूलते असमान की ब्यूलते नापना, आकाश को नापने, अरे तेरे घर पर कितने डांट बलिंडे हैं, कितने गेड़े हैं, उसका तो कुछ ठीका ना है, कितनी गार्डर फर्शी है। तो साहिब केते, बात ब्योंते अस्मान की, मुद्धते निरानी, बहुत खुदी दिनराते, बुड़े बिन पानी, कहें कबीर कासो कौूं, सकलो जगंधा, और सांचे से भागा फिरे, और जूंटे का बंदा, तो हमको जूंटे का बंदा नहीं बनना चीए, हमें सब्ती की करनी चीए, सक्ती की रहा करनी चीए, निष्बक्ष होके रिना चीए, पच्छा पच्छी की खज़रा बुलान, हमको निर्फखष होके बात करनी चीए, मैं इस अवसर पर हमारे तथागत भगवान बुद्ध का ये मुझे भी जाते हैं कि किसी बात को है मेरे बुच्छों है बंते किसी बात को इसले मत मान लेना कि वो किसी शाफ्र में लिखी गई है किसी धर्मशाफ में लिखी गई है किसी बात को इसले भी मत मान लेना कि वो किसी वो मानने ही हो गये है और किसी बात को इसले भी मत मान लेना कि वो परमपरा से मानी जा रही है और किसी बात को तुम इसले भी मत मान लेना कि मेरे दुआरा कही जा रही है यदि तुम किसी बात को तभी मानना जब कोई वो तुमारे वीवे की कसोटी पर खरी उतरती है यही बात कभीर साथ ने कही है कि जब तब तुम किसी बात को अपने वीवे की कसोटी पर कसो और खरी उतरे तो उसको मानो हमें अपने मत, पंत, धर्म, संप्रदाय का पिशलग गुनी बनना है कभीर साब का संदेश यही है कि अपने मत, पंत, धर्म, संप्रदाय, पोथी, पुस्तक यह सब इनका कोई पक्षपात में करना हमें हम इनसान है हमें इंसानित की बात करनी, उनकी एक साकी बड़ी मशूर है कि पोथी पड़पड जगमुवा, पंडित हुआ ना कोई, अर ढाई आखर प्रेम का पड़े सो पंडित हुए, हमें प्रेम का पाठ पड़ाया कभीर साब ने, प्रेमी ढूंडत में चला, प्रेमी मिल आ ना कोई और प्रेमी से प्रेमी मिले तो सब विश्च अमरत होे हम प्रेम का पाँठ पड़े कभीर सहब का एक मात्र यही संदेश है संद्साब ने एकी लाइन में सारी बात कहा दी कि जातियों को भुला के सभी को प्रेम की भाशा पड़नी चाहिए और कबीर साब का कितना अच्छा लाइन उन्होंने सुनाई है कि धाई अक्षर प्रेम का पड़े सो बंडित होई तो सब को सिर्फ प्रेम की भाषा बोलनी चाहिए हिंदू, मुसलिम सिखिसाई सब को मिलके रहना चाहिए और कबीर साब की बात के लिए आपने इतनी बात करी बहुत बहुत धन्यवाद साब मैं ऐसे जैसे चैनल को जो मशूर चैनल है मैं नाम तो सुन रखाता है और आपके दीदार भी मुझे हुए मैं अच्यदी प्रसंद हुआ कि आज शांती सरुप जी बहुत मान्यवर्श बहुत धाचारी शांती सरुप जी बहुत के इस बंगले पर आलिशान बंगले पर इसे आलिशान व्यक्तित वाले मेरे मेरा इंटर्विव लिया मैं इसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्र बजार रहा हूंगा मैं बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद अगर आप ने अभी तक हमारा चैनल सबस्क्राइब नहीं किया है